राजिपाल तमिली साई ने कहा कि युवा पेडी नशीले पदरताउं की शकार न हो इसके लिए सरकारी अस्पतालों में दे एडिक्शन केंद्र सापित किये जाए उन्होंने कहा कि युवा और बच्चे मादक पदार्तों की आदी हो न हो दिशा में निगरानी रखनी चाये बेगम पेट रसुलपूर में मादक पदार्तों की खिलाव से नो टो डग्स नाम का रन का राजिपाल तमिली साई ने अभिमंत्री मंचु लक्ष्मी की साथ मिलकर शुभारम किया रैली का उदगाटन करने के पश्चात राजिपाल तमिली साई ने कहा कि युवा नशीले पदार्तों के लत्में ना पड़े इसके लिए सरकारों सहित, प्रमुक व्यक्तियों, स्वेचिक संस्ताओं द्वारा लोगों को जज़क करने की आवश्यक्ता है आधित्य महवताप फौंडेशन के तत्वावधान में से नो टू ड्रक्स के नारे को लेकर आयुजित की गई इस रैली में कई प्रमुक लोग शामिल हुए उन्होंने बताया कि आज यहां से आरंब हुई यह रैली करनाटक राज के गोकर्ण तक लगभग 660 किलोमीटर लंबी यात्रा 6 दुनों तक चलेगी मंत्री हरिश राव ने कहा कि केंद्रे मंत्री प्यूश गोयल द्वारा मंगलवार को मुख्य मंत्री केसयार पर की गई टपनिया आपती जनक है सतर लाग किसानों का प्रती निधित्व करते हुए राजय की मंत्री डेली गए तो पियुश गोयल ने अंदातों की आत्म सम्मान को अपमान किया है मंत्री हरिश राव ने कहा कि चुनाओं में अपनी हार की रंजिश लेकर हमारे किसानों को अपमान जनक दृष्टी से देखते हैं क्या मंत्री हरिश राव ने कहा कि आपके पास भारतीय जनता पार्टी नेताओं से मिलने का समय तो रहता है लेकिन अनाच के वुद्धे पर राजिके मंत्रियों के लिए आपके पास समय नहीं है औरोंने आखरोश करते हुए कहा कि जूटे परचार के सहारे कीचड उसाला जा रहा है मंत्री हरिश राव ने मांग की कि राजिमें अनाच की खरीदी केंद्र करेगा या नहीं पहले इस बात का खुलासा करें उन्होंने बताया कि गोदामों की शमता पर हमने कोई पत्र केंद्र को नहीं लिखाया है यह सब निराधार यहुँँ जूट है केंद्र मंत्री गावरोनीलु पीज गोएल्गारू निन्ना राष्ट्र मंत्रुलन उद्देशिंची माटलानने ट्विंटि वैक्यलु तीवर अभ्यंतर करम आयन उखकेंद्र मंत्री का गाखुंड उखा राजकीयं जेशे विधंगा उखा राष्ट्रमं तो वेवहारिंचे तीरुलो वार वेवहरिंच लेएद। इवाला मा राष्ट्र मंत्रुलु डिल्ली के उच्चिंदी डेभ्बै लक्षल मंधी रहीतुला तरफुने डिल्ली कोच्छार। नालु कोट्ल तलंगाना प्रजल प्रजा प्रत्निदुलुगा डिल्ली कोच्छार। कानि पीउज गोयल गारू मीकें पनलेदानी माट्रान नेटिंटी व्यक्यलू चाला चाला अभ्यंतर करम। इदी यावत तलंगाना प्रजानिकान ने अवोमान पर्चडू। मेर्चल जीले के बोड़ुपल थताओ पीजादी गोड़ा नगर निगमों मी क्रिस्मस उत्सवों का भविय रूप से आयोजिन किया गया। इस कार्यक्रम मी राज्य की मंत्री मला रड्डी ने भाग लेकर केक काटकर सभी को शुपकाम नाय दिया। क्रिस्मस तेवहार के संदर्ब में तिलंगाना राज्य सरकार द्वारा इसाईयों के लिए उपलब्द कराए गए उपहारों का मंत्री मला रड्डी ने वित्रण किया। इस संदर्ब में राज्य में सित गरीब जनता से कहा कि आप सभी आपस में मिल जुलकर अपने अपने तेवहार मना लें। मंत्री मला रड्डी ने कहा कि मुख्यमंत्री केसी आर तिलंगाना राज्य में हिंदूओं के तेवहारों पर बतकम्मा साडियां, रमजान के मौके पर मुस्लिमों को ईच के उपहार तथा अब क्रिस्मस के आउसर पर इसाईयों को उपहार बांट रहे हैं। इस कार्यक्रम में बोड़ उपल पीरजादी गुड़ा नगर निगम परिजी में स्थित हिसाई बंदूओं को क्रिस्मस के उपहार बांटे गए। इस अउसर पर पीरजादी गुड़ा सियुक्त निगमों के महापाओर उप महापाओर तसा पार्शदों सहित अन्य कई नेता इस उत्सव में शामिल हुए। प्रतोक्कर गुड़ा कुलमत बेदम लेकुन्टा पेद कुटुम्बाल एंतम अन्य उन्नेयो वाल अंदरी गुड़ा वालवाला पंड़कलकु बट्टल पंपिरी कारिक्रमम चेशने गनता मना सियम केशियार कार। पुड़ मानम जूस्रम बतकमा पंड़कोस्तुंदी रतोक्का आडपाड़कु कुड़ा चीरल पंपिरी कारिक्रमम चेशने गुड़ा रमजान पंड़कोस्चिंदी मुष्लिम सोधरल कंदर कुड़ा बटल प्याक इच्ची वाला कड़पुनिंट बोजनें बेट्टु मनने सीयम केशियार कार। देशमल एककड़ ए राष्टमल गुड़ लेदु मने राष्टमल प्रती पेध कुट मालन आदु कुटर रड़ू आसर्पिंच इल गानी कल्यालन नक्ष्वी गानी इस वन्नी गुड देशमल ए राष्टमल इटल इमादिरिक इंत प्य थेत्च वायसार तलंगाना पाटी की अध्यक्ष वायस शर्मिला की पधियात्रा आज भी जारी है आज निर्मल जिल्ले के दिल्वारापूर मंडल के कालवा तांडम में शर्मिला ने पधियात्रा की इसी संदर में उन्होंने आत्महत्या की किये एक किसान बनोत अंबर सिंग के घर जाकर उनकी परिजनों को सांध बना दी वयसार तिलंगाना पार्टी की अध्यक्ष वयस शर्मिला ने पधियात्रा के दवरान ग्रामिनों से बात करते हुए कहा कि सरकार की अनैतिक नीतियों तथा विधानों के कारण ही राज में किसान आत्महत्याएं कर रहे हैं शर्मिला ने इस आरोब के साथ कहा कि राज में किसान आत्महत्याओं की जिम्मदारी टियारे सरकार को ही लेनी चाहिए वयस सरलत के लंगाना पार्टी के नेताय वयस शर्मिला ने घोश्टा करते वे बताया कि टियारे सरकार की किसान वीरोजी नीतियों के खिलाब उनकी पार्टी अपना संगर्ष आगे भी जारी रखेगी उन्होंने किसानों को विश्वास दिलाया कि किसान भाईयों के साथ उनकी पार्टी सदा उनी के समर्तन में खड़ी रहेगी भारतिय जनता पार्टी के विधायक रगुनंदन राव ने कहा कि राजिस सरकार में इमानदारी और किसानों की प्रती समान है तो एक सप्ता की भीतर शेतिय स्तर पर पूरे अनाजकी खरीदी कर उन्होंने डेली दोरे पर चल रहे राजिकी मंत्रियों को वापस यहां आकर यहां की अंदातों की समस्यों का हल निकालने की बात कही भारतीय जनता पार्टी के विधायक रगुनंदन राव ने टियारे सरकार की निंदा करते हुए कहा कि चावल के अंतिम दाने तक की खरीदी करने केंदर सरकार तयार है लेकिन राज की टियारे सरकार जन्ता को गुम्राह करते हुए उनके समक्ष गलत बयानबाजी कर रही है उन्होंने आरोप लगाते हुए कहा कि भविश में अपने उपर आने वाले केशों के डर से ही मुख्यमंत्री केशियार नए नए नाटकों का सुरुजन कर रहे हैं रगुनन्दन राव ने कहा कि राज की तिलंगाना सरकार को राज के किसानों के परती कोई प्रेम एवों श्रद्धा की भावना नहीं है उन्होंने बताया कि राज ने केंदर को 20 लाख मेटरिक टन चामल राव राइज अब तक नहीं दिया है इसका केंदर सरकार तिलंगाना सरकार से मांग कर रही है इसका केंदर सरकार से मांग कर रही है पोर्व केंदर सरकार से मांग कर रही है इस अफसर पर कईंगरस नेताओं ने वेंकर स्वामी की प्रशन्था करते हुए कहा अनेकों लोगों को विध्यादान किये हैं आज विंकर स्वामी एक महान वित्ती के रूप में स्थापित होने का यही कारण है कांगरेजी नेताओं ने कहा कि आज भी सभी को उनके आदर्शों पर चलने की आवश्यक्ता है इस पुन्नेतिती कारेक्रम में तेलंगाना प्रदेश कांगरेस कमिटी के कारेवाहक अध्यक्ष महेश कुमार गौड तेलंगाना प्रदेश कांगरेस कमिटी के वरिष्ट उपाध्यक्ष कुमार राओ तथा अनुबंद संगों के चेर्मेन आदी नेतागण उपस्तित थ जम्मी गड़ा शम्शान वाटिका के लिए ततकाल भूमी आवंटित करनी की मांग को लेकर सर्वदलिय नेताओं ने कलेक्टर कार्यले की समक्ष धर्ना दिया शम्शान वाटिका की इस संबन में सिट विजन द्वारा प्रसारत विवरन की पदशात शम्शान भूमी की जंग और तेज हो गई है जम्शान वाटिका के स्थान की मांग करते हुए आजजित प्रदर्शन का नेत्रत्व जिहें चेम्सी कपरा सरकिल एस राव नगर डिविजन की पार्शत सिंगी रेड़ी शिरिशा सोमशेकर रेड़ी ने किया इस आउसर पर तेलंगाना प्रदेश कांग्रेस कमीटी के प्रचार विभास चेर्मेन मलू रवी सहित तेलंगाना प्रदेश कांग्रेस कमीटी के सदस्य सिंगी रेड़ी हरी वर्धन रेड़ी मुख्या तिती के रूप में उपस्थित हुए उन्होंने श्मशान वाटिका स्थल की मांग का पूर्ण समर्थन किया इसी मौके पर हरिवर्धन रेड़ी ने कहा कि आज श्मशान वाटिका के लिए जगह की मांग करते हुए धरने पर उतरने की परिस्तितियां आना या बहुत ही शर्मनात यहों दुर्भाग की पूर्ण बात है मलु रवी ने कहा कि सरकार जनता की इस मांग पर तत्काल कारवाई कर श्मशान के लिए भूमी आबंटित करते हुए वैखुंट दाम का निर्मान करने की कारवाई तत्काल आरंब करें इसके पश्चाथ एक शिष्ट बंडल जिला कलेक्टर से मिलकर उन्हें एक ग्यापन सौपा इस प्रदर्शन कारेक्रम में सर्वदलिये नेताओं सहित जमी गड़ाश मशान वाटी का साधना समीती तथा कांग्रेस पार्टी के कई नेता शामिल थे प्रजलो इंडलु गावाल ने पोरट उन्हें लेदू उज्जो गाल गावाल ने पोरट उन्हें लेदू लेक रेदर्वेशन माक्ष्ट जेप्र रटके उफवालन चेटूं लेदू लेदू लेक दलित बंदू इव वालनी पोरट उन्हें गाधू इवन्डे काकुणड इवळा स्पचारवाटक के स्थालमें वालने धर्ना जेश्चे दूस्तिते तेलंगानराष्ट्रमुलो इवच्चिंदी दान परंगा तेलंगानराष्ट्रमुक नेन्नाय वंद इसकुंदी प्रति ग्रामों लो इस स्पचारवाटिकलो फ्रभुत्तमे कटिच्चे खारिक्रमों जर्गिन्द मेरगार गानिवांडि गतकार्पेटरल गानिवांडि अंदर माटिवडम जर्गिन्दी खनी आ माटन पेडचे खेविनु पेट्टि पनाय पोयंगेने माटत अप्पिना इनायकुल अंदर की मरी मेम गुडा मुन्न जर्गिने एनिकलललो मा स्रीमती सिरिशा रेड्डिगारु मरी डाक्टर नेश्टो नगरोंची पोटी जर्गिन्दी अंदूलो बागंगोने एलक्षनलो बागंगा में गुडा जम्मिகड स्मशान वातिका सलकेटा इमपुलू जर्पतुने जम्मिkeड वास्थवयोलकी जम्मिगड स्मशान वातिकाने कात्पिस्ता मनिं में गुड़ं 만큼 जर्गियेंदी दुस्ती ते नांटे समच्रम निंची अंदर आफिसर लनी नायकु लनी एवरेते लैंड इस्तामानी प्रामाना जेशन वाल अंदर नी वाल इंटी चुट्टू चकर लोड़तों ने उननम सजजनार मुद्दा छोटा हो या बड़ा सभी को गंबीरता से लेते हुए आम लोगों की प्रशन सा बटोर रहे हैं अब ताजा तरीन आदिश जारी कर इस बस्तान प्रांगन में थूपने धुम्रपान करने यहां खुले में कच्रा पड़ा दालने के लिए उन लोगों से पूरी सक्ति से पीश आ रहे हैं पीची सजजनार ने अपने ट्वीटर संदेश में बताया कि हैदरबाद के बस्तेंडों में थूखना धूम्रपान करना कूडा कच्रा फैंकना इसी के साथ साथ बस्तेंडों के खुले स्तानों पर मुत्र विसर्जन करने पर बड़े पैम पर जुर्माना लगाया जाएगा इसमें यात्रियों सहित आटो रिक्षा चालक आदी भी शामिल हैं उन्होंने अपने संदेश में बताया कि इन सभी लोगों को उनके द्वारा किये गए नियम और लंगन के अनुरूप जुर्माना लगाया जाएगा इसे संदर्व में संजनार ने कहा कि तिलंगाना राज्य सड़क परिवर निगम के बसों बस्टैंडों को सच एमों साफ रखने की हर एक नागरिक की नईतिक जिम्मेदारी है इस कारण लोग अपनी जिम्मेदारी को समझ कर ही सतर्कताय बरतनी चाहिए विदित वर्गों में रिक्तस्तानों की भरपाई के लिए मुख्याले यूनेट कोटा की अंतरगत सेना में भरती हेतू राली का आयुजिन 17 जनवरी को किया गया है सिकंदरबाद छेवनी स्थित में EME सेंटर में सोल्जर टेक्नीशिन, सोल्जर ट्रेडमान वर्गों का स्पोर्च कोटा में इन पदों की भरती की जाएगे आर्मी सेना भरती में रोजगार के लिए प्रवेश परिक्षा में भौतिक, रसायन, गणित तथा अंग्रेजी विशेयों में नियून तम 50 प्रतिशत अंकों के साथ उत्तिर्ण होना आवश्यक्त है इसके अलावा अन्य प्रति विशेय में नियून तम 40 प्रतिशत अंक हासिल करना अनिवारि होगा सेना भरती विभाग ने बताया कि इस भरतियों के लिए आयू सीमा 17 वर्ष 6 मासों से लेकर 23 वर्ष के भीतर आयू वाले ही इसके लिए आवेदन कर सकते हैं सेना भरती विभाग के अधिकारियों ने बताया कि सोलजर वर्ष में भरती हेतु 10 वी उत्तिर्ण के अलावा 45 प्रतिशत अंक होना अनिवारि है सोलजर ट्रेटमेन वर्ष में 10 वी पाश उम्मिद्वार योग्य माने जाएंगे अधिकारियों ने बताया कि इन पदों के इच्छुक आवेदक या उमिद्वार कैंटोनमेंट मिल्टरी एरिया इमी कोटेश्वर द्वार चार ट्रेनिंग बटालियन में 17 जिनवरी 2022 के प्रातर 6 बजे रिपोर्ट कर सकते हैं अधिक जानकारी के लिए जॉइंट इंडियन आर्मी वेबसाइट पर संपर्क किया जा सकता है जिपर उन्हें संपूर्ण विवरंट प्राप्त करने का सुविधा प्राप्त है यह जानकारी सेना के अधिकारियों ने जी इजब की राजधानी कैरों में संपन अंतराष्ट्य जिम्नास्टिक्स प्रतिसपरदा में दो स्वन परदख हासल किये हैदबाद नगरवासी अरुन रेड़ी को बाटमिंटन कोच असूसेशन के अध्यक्ष ने किया कार भेट किया है इस मौकी पर मेगा स्टार चुरुन जीवी के हातों कार की चाबिया अरुन रेड़ी को सौंपी गई अंतराष्ट्री ये मंच पर भारत की धाग जमाई अरुना रेड़ी को और अधिक प्रोथसाहित करने के लिए ही उन्हें किया कार उपवार में दी गई इस वाद की जानकारी चामुंडेश्वरी नात ने दी उन्होंने कहा कि अरुना रेड़ी भविश में और अधिक पदक हासिल करें ऐसी हमारी कामना है अरुना रेड़ी ने बताया कि जिमनास्टिक विभाग में दो स्वर्ण पदक प्राप्त कर उन्हें बहुत खुशी है वो आनन्द की प्राप्ती हुई है उन्होंने बताया कि पदकों तता हुपहारों ने मेरे उत्सा को दुगना कर दिया है हरुना रेड़ी ने बताया कि अगली कामनवेल्स खेलो में वे भी अच्छा प्रदर्शन कर अत्युनत स्थान को हासिल करेंगी रेड़ी फेड़ बताय प्रदर्रेट्ट। ऑसे बताय कि अच्छ भाण प्रदर्शन करेंदे सि Background K अपड़े बेदेट पिक्स पड़ताना मेड़से ना जिसता है जो नहीं केटिमें टी सब्बूर्ट कावल अन्ना अपेर अरुना रिदी नेन अटनेशनल अटिस्टेक जिम्नास्त नी 2008 लो फस्ताइम नेनु सर चेपने तो चामंदी सर नी अप्रोच अएंटी पोरेंट ट्रेनिंग के वेलाल अन्नी स्पोंसर्शिप्स को समनी सर अपड़ ममल नम्मी लेद मा तपकोंडा मिक कस्टपड़े वालू मिक तपकोंडा सायन चासतामू अन्नी सर अपड़ु सरु ग्रीन कोड अम्दी सर कलसी स्पोंसर्शिप्स चेसना दान की 2018 लो Melbourne World Cup लो फस्ट ब्रांज मेडल अचिंगा दी इंडिया की फस्ट मेडल वल्ड प्लाटफर्म लो अपड़ु सर ने कलसना अपड़ु हिस्ट्री क्रियेट चेस है नो दान तरवाता कंटिन्यू त्री यर्ज ने नो आउट अफ ट्राक एल पॉइंटी जिम्नास्टिक्स फिल इंडिया की विवाहता ने अपने पती के घर के समख्ष धन्य पर उत्री उसकी मान्ग है कि मुझे मेरी पती के साथ ससुराल की मकान में रहने की अनुमती दी जाए यह घटना अलवाल पुलिस थाना परेदी के लोद कुंटा शेतर में घटी वर्ष दो हजार बारा में संदी प्रिटी नामक वेक्ति का स्री लता के साथ विवाह संपन हुआ कुछ वर्षों तक इनका संसार बड़ा अच्छे डंग से चला इसके पश्चाथ इन लोगों के बीच जगड़े आरंब हो गए श्री लता ने आरोप लगाया कि जब से आज तक भी उसका पती संदी प्रिटी उसके साथ मिलकर नहीं रह रहा है और उसे दूर कर दिया है पीडिता श्री लता ने बताया कि उसका पती शादी के कुछ दिन बाद से ही उसके साथ जगड़ा आरंब कर दिया और प्रती दिन शराब पीकर अपने घर आता था और उसे प्रसाडित करता था पीडिक स्रीलता ने बताया कि उसका पती संदीप रिड़ी उसे सदेव यही कहता था कि वह अपने माता पिता के कहने पर ही उसके साथ विवाह किया है इसके अलावा स्रीलता ने बताया कि जब भी उसने अपने पती से फोन पर संपर्ख करने की कोशिश की तो वह कभी प्रतिक्रिया नहीं दिया है उसने मांग की कि उसे पती के साथ मिलकर रहने जैसा न्याय दिलाया जाए साथ ही मुझे ससुराल के घर में रहने की अनुमती मिलने तक वह घर के बाहर ही धरने पर अडी रहेंगी अधे ड़ाया से और दिलाए नहीं में दोटती लीच Means की अग्रीश जेता है जो ने लेख जा एंट एंटने ने इंट सिप्टा एंट कुंटिया शुन अन्माइपला एप्र एवरीड़ दाइर आवड़ एवराद को अपूने जाए जाने ज़िए ताइम प्रयाद को अपड़। पुलिस आयोक्त अंजनी कुमार ने जारी की, हुसेन सागर जील में स्थित भुद्प्रतीमा स्थल पर आयुज़ित कार्यग्रम में उन्हों नहीं यह रिपोर्ट जारी की हैदरबाद नगर पुलिस आयोक्त अंजनी कुमार ने बताया कि इस वर्ष दर्ज हुए मामलों में 48.3 मामलों में अपरादियों को सजा मिली है उन्होंने बताया कि इस वर्ष 70,000 से अधिक CCTV कैमरे लगाए गए हैं साथ ही उन्होंने यह भी बताया कि इस समय हैदरबाद में 4.4 लाग CCTV कैमरे शक्री हैं अंजनी कुमार ने बताया कि वर्ष 2021 में 7 नए पुलिस थानों का शुबारम किया गया है साथ ही उन्होंने यह भी बताया कि नगर परिधी में इस वर्ष 25 हत्याएं 192 अपरण के मामले 21 संपत्ती अपरण के मामले दरज हुए हैं इसके अलावा पुलिस ने 11 करोड रुपयों की संपत्यां भी बरामत की है अंजनी कुमार ने बताया कि आज तक 54 प्रतिशत संपत्यों की रिकवरी हो पाई है लास्ट टू एर्स लो चाला मंदी निव ओफिसर्स विमें ओफिसर्स में ओफिसर्स हो चरो एनी प्रोसेस कंटिनीव अब तुन्दी 2022 लो कुडा one batch of recruitment will take place so oka mentorship mentorship अंटेमती senior officers Dwara senior officers can be even head constable sub-inspector officer, inspector officer senior officers also mentorship प्रतिशत की चेतलो group of 20-25 officers they will be there